नमस्ते friends, welcome to my channel. आज बेटी की फरमाइश पर मैंने गोंद और आटे के लड्डू बनाए हैं। अगर recipe आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लड्डू है, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने ले लिया है दो कप आटा। ये जो दो कप आटा लिया है ये मैंने इस कप से मेज़रमेंट करके लिया है। आप किसी से भी मेज़रमेंट कर सकते हैं, किसी कटोरी बाउल से। और एक कप मैंने ले ली है शक्कर और ये लिए हैं बादाम, अखरोट और काजू। ये मैंने अपने मतलब खाने के अकॉर्डिंग लिए हैं। आप लोग अगर कम खाना चाहते हैं तो कम भी ले सकते हैं। और एक छोटी कटोरी मैंने ले लिए हैं गोंद और आधी कटोरी ले लिया है घी। अब क्या करेंगे, मैं गैस ऑन कर दी है और एक ये फ्राई पैन रख दिया है मैंने गैस पे। जब ये फ्राई पैन थोड़ा सा गर्म हो तो इसमें मैं करीब एक चम्मच है ना घी डाल दे रही हूँ, एक से डेढ़ चम्मच। और इसके बाद जो दो कटोरी आटा मैंने रखा है उस आटे को मैं इसमें डालकर और भूंजूँगी। तो हमें क्या है, गैस की फ्लेम ना एकदम स्लो रखनी है क्योंकि आटा जलना नहीं चाहिए और धीरे-धीरे ही इसे भूंजेंगे। इसमें थोड़ा ना पेशेंस की ज़रूरत होती है। जिस तरीके से हम बेसन के लड्डू बनाते हैं उसी टाइप से हमें आटे के भी लड्डू बनाना है। तो ये है ना सिम गैस में ही एकदम धीरे-धीरे भूंजेगा, तो बिल्कुल इसे चलाते रहना है और हटना नहीं है गैस के पास से। तो थोड़ा सा पेशेंस हमें रखना होगा, तभी ये टेस्टी लड्डू बनेंगे। ये लड्डू विंटर में खाए जाते हैं और एक बार तो बनाकर खाना ही चाहिए। तो अभी ठंड गई नहीं है पूरे तरीके से, तो मैंने सोचा एक बार और बना लिया जाए। देखिए आटे का कलर थोड़ा सा चेंज होने लगा है। अब इसमें मैं फिर से है ना एक चम्मच घी डाल दूँगी। तो हमें ना धीरे-धीरे घी घी डालना है और मैं बहुत ज़्यादा घी भी नहीं डालूँगी क्योंकि मैं उस टाइप से नहीं बनाती। कई लोगों को मैंने देखा है कि एकदम हलवे जैसा है ना आटा हो जाता है, उसके बाद लड्डू बनाते हैं। तो मैं ज़्यादा घी का यूज़ भी नहीं करूँगी, लेकिन हाँ लगता है काफ़ी घी। अब ये धीरे-धीरे घी डाल के ना हमें इसे बढ़िया से सेक लेना है। जब ये ब्राउन कलर का हो जाएगा ना तब तक हमें इसे बढ़िया से सेकना है। बस बीच-बीच में मैं घी डाल के और इसमें डाल दूँगी। तो ये पूरा ही घी मेरा लग गया है और मुझे लगता है थोड़ा सा और लगेगा लड्डू बनाते समय। घी मैंने अंदाजे से लिया था और मतलब ये नहीं देखा था कि कितने ग्राम है, बस कटोरी के हिसाब से मैंने आधी कटोरी ले लिया था। अब देखते हैं अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं थोड़ा सा घी और ले लूँगी। ये देखिए ब्राउन हो गया है पूरी तरह से, आटा भुंज गया है। तो मतलब ये ऐसा कलर आना चाहिए आटे का, तब हम मानेंगे कि हाँ हमारा आटा एकदम से परफेक्ट, अ, मतलब भुन गया है। अब मैं ना गैस को बंद कर दूंगी और इसे बस हल्का सा चलाते रहूँगी क्योंकि फ्राई पैन थोड़ा गर्म है, अगर नहीं चलाऊंगी तो नीचे से जल जाएगा। इसके बाद मैं इसे है ना ये दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ। देखिए फिर भी हल्का सा, जब तक मैंने गैस ऑफ करके और है ना ये बर्तन को रखा डाला तब तक हल्का सा नीचे लग गया था, लेकिन नहीं जला नहीं है, बस हल्का सा ऐसा रहा है। इसे मैं बढ़िया से इस टाइप से करके थोड़ा ठंडा कर लूँगी और इसे है ना ठंडा करना है तभी लड्डू बनाना है, गर्म में लड्डू नहीं बनेंगे।
जब तक ये आटा ठंडा हो रहा है तब तक मैं क्या करती हूँ, गैस में है ना गोंद को भूनना है हमको, तो एक फ्राई पैन ले ले रही हूँ और जो फ्राई पैन में मैंने आटा भूना था ना उसी को ले ले रही हूँ और इसमें मैं डाल दूँगी घी। घी करीब एक से डेढ़ चम्मच मुझे इसमें डालना है और फिर इसके बाद है ना मैं इसमें गोंद को भून लेती हूँ। गोंद जब है ना हम भूनेंगे तो ये चीज़ याद रखना है कि गोंद हमारी एकदम सूखी हुई होना चाहिए, नहीं तो आपस में वो चिपक जाएगी। तो मार्केट में आजकल है ना पैकेट में अवेलेबल रहती है, छोटे-छोटे कुटी हुई गोंद मिलती है और जब हम उसको भूनते हैं तो एकदम जो बड़ा साबूदाना होता है उस टाइप से हो जाता है। मैं अभी आपको दिखाती हूँ आगे। ये देखिए घी मेरा गर्म हो गया है और अब इसमें मैं ये गोंद डाल दे रही हूँ। और एकदम बिल्कुल अगर आपकी सूखी गोंद होगी ना तो बिल्कुल चट-चट करते हुए एकदम से एक मिनट भी नहीं लगेगा और ये गोंद है ना एकदम भुन जाएगी। मैंने पहले है ना आप लोगों से कई तरह के लड्डू की recipe शेयर की है, जिसमें से एक बाजरे के आटे का लड्डू है, बेसन का लड्डू है, उसके बाद गुड़ और सोंठ का लड्डू है। तो अगर आप लोग को पसंद आते हैं ladoo recipe या मीठा पसंद है तो आप लोग मेरे चैनल में जाके वहाँ पर है ना दूसरे तरह के लड्डू की recipe देख सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने तीन ही आइटम लिए हैं, आप चाहे तो और भी ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। ये गोंद मेरी पूरी भुन चुकी है। अब इसे मैं क्या करूँगी, जो आटा ठंडा होने के लिए रखा है मैंने इसी में डाल दूँगी। और अब ये आटा ठंडा नहीं हुआ है, गर्म में नहीं हाथ हमारे जलेंगे, तो मैं क्या थोड़ी देर के लिए पंखा ऑन करके और इसे करीब पंद्रह बीस मिनट के लिए इस टाइप से ही खुला छोड़ दूँगी ताकि ये आटा हमारा ठंडा हो जाए। यहाँ मैं आप लोगों से एक बात बोलना चाहती हूँ, आप लोग मुझे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम में भी फॉलो कर सकते हैं। आटा ये ठंडा हो चुका है, तो अब मैंने जो ड्राई फ्रूट्स आप लोगों को दिखाए थे ना उसे मैंने मिक्सी में पीस लिया है। आटे के लड्डू या जो भी लड्डू है मैं बनाती हूँ उसमें अक्सर करके ड्राई फ्रूट्स को मैं पीस कर ही डालती हूँ, क्योंकि मेरे बच्चे ना बिल्कुल खड़े-खड़े जो ड्राई फ्रूट्स उनको लड्डू में दिखते हैं वो खाना पसंद नहीं करते हैं। तो मैं मिक्स करके इसमें डाल देती हूँ तो एकदम बिल्कुल चबा के वो खा भी लेते हैं, उनको पता भी नहीं चलता है और टेस्टी भी बनते हैं। अब ये जो पिसी हुई शक्कर है वो भी मैंने इसमें डाल दी है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मीठा जो है शक्कर आप लेंगे पिसा हुआ बूरा, वो क्या है कि आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। मैंने एक कटोरी लिया है क्योंकि मैं ज़्यादा मीठा पसंद नहीं करती हूँ। अगर आप लोग ज़्यादा खाना चाहते हैं तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब इसे मैं बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि ये सब एक साथ हो जाए। ये देखिए हो गया है। और अब हम इसके लड्डू बना के देखेंगे। ये देखिए मेरे हाथ से ही मतलब मैं ऐसे कर रही हूँ, मुट्ठी बांध रही हूँ तो लड्डू बन जा रहा है। अगर आप लोग को लगता है कि थोड़ा और घी की ज़रूरत है या लड्डू आपसे नहीं बन रहे हैं तो थोड़ा सा घी और ऐड कर लीजिए। तो घी जब ऐड करेंगे ना तो ये लड्डू एकदम इजीली और बिना मेहनत के ही एकदम गोल गोल बन के तैयार हो जाएंगे। ये देखिए ये लड्डू देखिए कितना बढ़िया परफेक्ट और गोल गोल और बन गया है।
जितना अच्छा ये दिख रहा है ना, उतना ही अच्छा खाने में है। अगर आप लोगों को ये recipe पसंद आती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप लोग किस तरीके से बनाते हैं मुझसे भी शेयर करिएगा। मैं तो बहुत ही सिंपल तरीके से बस ड्राई फ्रूट्स, आटा और यही सब चीज़ें लेके बनाती हूँ और हमेशा से ऐसे ही बनाती हूँ और मेरे घर में सभी बहुत पसंद करते हैं। बच्चे तो काफ़ी खाते हैं, इसलिए इसको मैं अक्सर करके बनाते ही रहती हूँ। ये नहीं है कि विंटर है तभी बनाती हूँ। ये देखिए दूसरा लड्डू भी कितना अच्छे से बन गया है। अब मैं सारे लड्डू ना बनाकर और आपको दिखाती हूँ। एक बार फिर से रिमाइंड आप लोगों को कराना चाहती हूँ कि अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस या रेसिपीज़ या क्राफ्ट आइटम जो भी पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है वो लोग भी कर लीजिए। ये देखिए सारे लड्डू मैंने बना लिए हैं और ये मैं रात में बना रही थी और मुझे लड्डू बनाने में करीब साढ़े ग्यारह बज गया, क्योंकि खाना बनाने के बाद ही मैंने लड्डू बनाना स्टार्ट किया है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए take care and bye bye.